हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का AYfi online classes में। तो SSC GD constable के लिए जो आपका GK का टेस्ट चला रखा है इसमें आगे बढ़ते हैं। आ, आज का हमारा टेस्ट नंबर नाइन है। अब तक हमने आठ टेस्टों को कंप्लीट कर लिया है। यदि आपने उनको नहीं देखा है जाके चैनल पर जाके जरूर देख लेना। एक एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है जो आपके पिछले प्रश्न पत्र हुए हैं, यानी कि आपको जो प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन पेपर है उसको आपको रोजाना कराया जाता है, जिसमें बीस क्वेश्चन आपके रोजाना होते हैं। बीस क्वेश्चन का मतलब है आपका चालीस नंबर। आप देख लें अपना किस प्रकार से क्वेश्चन पेपर आता है, आपकी तैयारी कितनी है। आप अपना क्वेश्चनों का आंसर साथ ही साथ लगाएंगे और अंत में कमेंट में आप अपना स्कोर कार्ड जरूर लिखा करें भाई। जो नए जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना। फटाफट से पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन से देखिए, ये आपका क्वेश्चन पेपर है जो आपको याद है छः तारीख को आपको होता है, छः फरवरी। ये क्वेश्चन पेपर आपका छः फरवरी दो हज़ार तेईस को आपको ये एग्जाम हुआ था, आप देख लेना। छः फरवरी दो हज़ार तेईस को शिफ्ट आपका है, शिफ्ट सेकंड का है, याद रखना ग्यारह पैंतालीस से बारह पैंतालीस के बीच में जो आपका एग्जाम हुआ था, शिफ्ट सेकंड का है, छः फरवरी दो हज़ार तेईस को एग्जाम हुआ था। ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, याद रखना सभी को, पूरा ओरिजिनल पेपर है। आप ये मान के चलें आप एग्जाम में, एग्जाम हॉल में बैठे हैं, आप क्वेश्चनों का आंसर दे रहे हैं, आज साथ ही साथ आप आंसर देते रहेंगे। पहला क्वेश्चन है, बड़े बांधों के निर्माण से वनस्पति कैसे प्रभावित होती है? यह क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में पूछा गया। इसमें आपकी general science, general knowledge and general awareness का पार्ट नंबर बी है। बताइए बड़े पौधे के निर्माण से वनस्पति कैसे प्रभावित होती है? तो इसका आंसर क्या जाएगा? देखिए, पौधे नाइट्रोजन यौगिकरण जीवाणु उत्पन्न करने के लिए ग्रंथियां बना लेते हैं, ये गलत हो जाएगा आपको याद रखना है। वायुजीवी परिस्थितियों में वनस्पति ऑक्सीजन उत्पन्न करते हैं, ये भी आपका गलत होगा। आगे इसमें दे रखा है निमग्न वनस्पति आयु अवायवीय परिस्थितियों में सड़ जाती है और बड़ी मात्रा में मीथेन उत्पन्न करती है, जो एक ग्रीन हाउस गैस भी है। यह आपका सही आंसर हो जाएगा। कवकों की वृद्धि बहुत अधिक बढ़ती है, ये आपका गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर तीस आपका क्या हो जाएगा, क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, याद रखने। चलिए अगला क्वेश्चन आपको बताना है खालिस्तान का संक्षिप्त नाम एन आई टी आई, यानी कि आपको बताना है एन आई टी आई एन की नीति का फुल फॉर्म बताना है आपको। एन आई टी आई का फुल फॉर्म क्या होगा? देखिए अब से जो आपका पिछला जो हमने प्रश्न जो क्वेश्चन पेपर किया था शिफ्ट फोर वाला, उसमें आपसे फुल फॉर्म पूछी गई थी। अब आपसे आगे वाले एग्जाम में भी आपकी फुल फॉर्म आपकी पूछी जा रही है, यानी कि यहाँ से पैटर्न आपका चेंज हो रहा है थोड़ा सा। अब आपसे फुल फॉर्म आपसे पूछने लग गए हैं, कुछ क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन आपसे फुल फॉर्म के पूछे जा रहे हैं। तो बताइए संक्षिप्त नाम एन आई टी आई का क्या हो जाएगा, बताइए। देखिए याद रखना इसका फुल फॉर्म होता है national institute of transforming India. किसमें दे रखा हमारा national institute of for transforming India, यानी कि आप ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही आपका राइट आंसर होगा। इसकी फुल फॉर्म होती है, याद रखिए आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन, इसका आंसर करना है। देखिए अब आपसे पूछ लिया गया जीएनपी का पूर्ण रूप क्या है, यानी कि जीएनपी की भी आपको फुल फॉर्म बतानी है। बताइए क्या हो जाएगा जीएनपी की, जीएनपी की फुल फॉर्म क्या होती है, आंसर करिए।
फुल फॉर्म आपको बतानी है इसकी, इनकी पूर्ण रूप आपसे पूछा गया है जीएनपी की। तो याद रखना जीएनपी की फुल फॉर्म होती है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। क्या होती है याद रखना है, नोट डाउन कर लेना यदि आपको याद नहीं रहता है तो। ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर फोर आपका सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का आंसर। और आपको अभी मैंने बताया था नीति की फुल फॉर्म क्या होती है, नीति की फुल फॉर्म होती है national institute for transforming India. इन दोनों को आप नोट डाउन कर लेना यदि आपको याद नहीं रहता है तो। ऑप्शन नंबर फोर इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका, सभी याद रखेंगे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला प्रश्न नंबर चार आपको बताना है, देखिए हिस्ट्री से संबंधित क्वेश्चन है, गयासुद्दीन बलबन ने निम्नलिखित में से किस काल में भारत में शासन किया था? बताइए, गयासुद्दीन बलबन ने किस काल के अंदर भारत पर शासन किया था? यह क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका आंसर जगह आपके बारह सौ छियासठ से लेकर के इसका कार्यकाल है, याद रखना बारह सौ छियासठ से लेकर बारह सौ सत्तासी। डीपली क्वेश्चन नहीं पूछा है, सीधा आपसे गयासुद्दीन बलबन का कार्यकाल पूछ लिया भारत के अंदर। याद रखना ऑप्शन नंबर ए में आपका दे रखा है, करेक्ट आंसर होगा फर्स्ट नंबर ऑप्शन बारह सौ छियासठ से बारह सौ सत्तासी याद रखना है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर पांच, वर्गों में बैठे हुए खो खो खिलाड़ी क्या कहलाते हैं? वर्गों के अंदर बैठे हुए खो खो खिलाड़ियों को क्या कहेंगे? ऑप्शन है रनर, एक्टिव चेजर, चेजर या फिर ब्लॉस्कर्स। बताइए क्या कहेंगे उसे? वर्गों के अंदर बैठे हुए खिलाड़ी क्या कहलाते हैं? तो उन्हें क्या कहेंगे? देखिए क्वेश्चन को किस प्रकार से पूछा है, याद रखना उन्हें कहेंगे चेजर। क्या कहते हैं? चेजर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर तीसरा आपका राइट आंसर होगा, सभी याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन बताइए, प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा, जून 2022 में इंडिया इंटरनेशनल सेंटर यानी कि आईसीसी की फुल, अब यहाँ पर याद रखना है आईसीसी की फुल फॉर्म आपसे पूछ ली जाए तो आईसीसी की फुल फॉर्म क्या होती है आपकी? इंडियन इंडिया इंटरनेशनल सेंटर याद रखना है कि नए अध्यक्ष के रूप में पदभार किसने संभाला। ये आपका करंट का क्वेश्चन हमारा आज की क्लास का पहला क्वेश्चन हो गया। तो उस समय आपके सवाल था, याद रखना है श्याम सरन इसका आंसर था, ऑप्शन नंबर सेकंड आपको। अब आपको यहाँ पर आईसीसी की फुल फॉर्म आपको याद रखनी है। आईसीसी की फुल फॉर्म होती है इंडिया इंटरनेशनल, देखिए याद रखनी आपको, नोट डाउन कर लेना है, इंडिया इंटरनेशनल, इंटरनेशनल आपका हो जाएगा इंटरनेशनल सेंटर, ये आपकी आईसीसी की फुल फॉर्म है, याद रखिए यहाँ पर, ये आपसे नेक्स्ट एग्जाम में पूछी जा सकती है। अगला क्वेश्चन प्रश्न नंबर सात, निम्नलिखित में से कौन मोहिनीअट्टम से संबंधित है? ये आपका स्टैटिक जीके का क्वेश्चन होगा, आपसे यहाँ से क्वेश्चन आपसे रोजाना पूछा ही जा रहा है। मोहिनीअट्टम से संबंधित कौन सा है? रतन थियम, शांतिदेव, कनक रेली या फिर मंजीत बावा? बताइए इनमें से कौन मोहिनीअट्टम से संबंधित है? तो याद रखना है कनक रेली। याद रखिए कौन सा हो जाएगा? कनक रेली, ऑप्शन नंबर तीसरा आपका क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब होगा, याद रखिए सभी। अगला क्वेश्चन चलिए बताइए, प्रश्न नंबर आठ है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स में आयु वर्ग की किन दो श्रेणियों पर विचार किया गया?
खेलो इंडिया यूथ गेम्स के अंदर ये आपसे क्वेश्चन करंट का भी मान सकते हैं या फिर आप वैसा भी क्वेश्चन है। तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स आयु वर्ग की किन दो श्रेणियों का विचार किया गया था, याद रखना उन पर है सत्रह के नीचे और इक्कीस के नीचे, सत्रह के नीचे और इक्कीस के नीचे वालों पर इन पर विचार किया गया था। फोर्थ नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन प्रश्न नंबर नाइन, किसी राज्य में मंत्रिपरिषद की नियुक्ति आपको किसकी सलाह पर की जाती है? खालिस्तान को आपको बढ़ना है। किसी भी राज्य में मंत्रिपरिषद की यदि नियुक्ति करनी है तो किसकी सलाह पर की जाएगी, किसकी सलाह लेंगे? राज्यपाल की, राष्ट्रपति की, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश या फिर मुख्यमंत्री। पॉलिटी से संबंधित क्वेश्चन है, बताइए आंसर क्या हो जाएगा, आंसर करिएगा सभी। तो याद रखना है सही आंसर होगा मुख्यमंत्री आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अब किसी राज्य के मंत्री में नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? मुख्यमंत्री की सलाह पर, याद रखना है मुख्यमंत्री की सलाह पर की जाएगी। यहाँ पर आ जाएगा आपका आंसर, फोर नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन प्रश्न नंबर दस हमारा प्रश्न है, केलुचरण केलुचरण महापात्र किस शास्त्रीय नृत्य शैली से संबंधित हैं? देखिए स्टैटिक जीके का इसमें काफी रोल रहेगा, याद रखना है। बीस क्वेश्चन का आंसर चार से पांच क्वेश्चन आपसे रोजाना स्टैटिक जीके के आपसे पूछे जा रहे हैं, याद रखना है। स्टैटिक जीके के रोजाना क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो स्टैटिक जीके को आपको बिल्कुल घोट के पी के जाना है। केलुचरण महापात्र किस शास्त्रीय नृत्य शैली से संबंधित हैं? तो ये हो जाएंगे आपके ओडिसी से हैं, ओडिसी ऑप्शन नंबर सेकंड आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी द्वितीयक क्षेत्र गतिविधि है? बताइए इनमें से कौन सी है जो आपकी द्वितीयक क्षेत्र गतिविधि के अंतर्गत आती है? तो आंसर क्या जाएगा? तो आंसर जाएगा आपका विनिर्माण, याद रखना है। ऑप्शन नंबर तीस आपका सही होगा इस क्वेश्चन का आंसर। हमारा अगला क्वेश्चन चलिए बताइए, अगला क्वेश्चन है प्रश्न नंबर बारह, इसका आंसर करना है। क्वेश्चन है बारहवां, भारत के निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्री ने नवंबर 2022 में जम्मू कश्मीर के कट, कटरा में आयोजित हुए ई गवर्नेंस पर पच्चीसवें राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया? ये करंट का क्वेश्चन हमारा हो गया दूसरा, आज की क्लास में जो करंट का क्वेश्चन है दूसरा, तो ऑप्शन इसका आंसर क्या हो जाएगा उस उस समय आपको याद रखना है जितेंद्र सिंह, याद रखेंगे। ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन प्रश्न है, सतलुज नदी घाटी में जल विद्युत उत्पादन और सिंचाई के लिए कौन सी परियोजना बनाई गई है? बताइए, सतलुज नदी घाटी में जल विद्युत उत्पादन और सिंचाई के लिए कौन सी परियोजना को बनाया गया है? उस परियोजना का नाम क्या हो जाएगा? याद रखिए भाखड़ा नांगल परियोजना। ऑप्शन नंबर तीसरा आपका सही हो जाएगा, भाखड़ा नांगल परियोजना, ऑप्शन नंबर थर्ड आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार केरल में राजा महाबली की याद में मनाया जाता है? देखिए कौन सा त्यौहार है उसका नाम बताना है। केरल के अंदर राजा महाबली की याद के अंदर मनाया जाता है, तो वह त्यौहार कौन सा है? याद रखेंगे ओणम को मनाया जाता है। फोर्थ नंबर ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे ओणम त्यौहार केरल का है, याद रखना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, असहयोग खिलाफत आंदोलन जनवरी में कब शुरू हुआ? ये आपका बताइए, असहयोग आंदोलन, असहयोग खिलाफत आंदोलन जनवरी आपके किस डेट में शुरू हुआ था? आपको बताना उन्नीस सौ अट्ठाईस, इक्कीस, ग्यारह या फिर पच्चीस। आधुनिक भारत से संबंधित क्वेश्चन है, याद रखना इसका आंसर जाएगा आपका कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्कीस में, जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस में शुरू हुआ था असहयोग खिलाफत आंदोलन। ऑप्शन नंबर किसमें दे रखा उन्नीस सौ इक्कीस हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड आपका सही आंसर जाएगा, याद रखना सभी। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन प्रश्न नंबर सोलह। प्रश्न है, मूल अधिकारों को किस देश के संविधान से लिया गया है? देखिए सीधा सरल सा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, डीपली क्वेश्चन नहीं है। मूल अधिकारों को किस देश के संविधान से लिया गया है बताइए। तो इनको लिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका, याद रखना कहाँ से? संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। सेकंड नंबर ऑप्शन आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है प्रश्न नंबर सत्रह हमारा, जब सरकार कानूनी रूप से खाद्य उत्पादों को विशेष खाद्य पदार्थों या खाद्य पदार्थों की कुछ विशिष्ट श्रेणियों में अतिरिक्त पोषक तत्व मिलाने के लिए बाध्य करती है तो इसे क्या कहा जाता है? इस प्रकार से भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया। क्या कहेंगे उसे? खाद्य सुरक्षा, खाद्य मिलावट, खाद्य सुदृढ़ीकरण, खाद्य पैकेजिंग। तो उसे क्या कहेंगे हम? याद रखेंगे खाद्य सुदृढ़ीकरण आपका ऑप्शन नंबर तीसरा क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, खाली स्थान की जगह पर आ जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। अगला क्वेश्चन, चलिए बताइए आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर करिए। प्रश्न नंबर हमारा अठारह है, डॉक्टर किस तकनीक का प्रयोग उनसे हजारों किलोमीटर की दूर पर बैठे मरीजों को सलाह देने के लिए करते हैं? उस तकनीक का नाम बताइए। टेलीपोर्टिंग की तकनीक होगी या फिर टेलीकॉमर्स, टेलीसेलिंग, टेलीमेडिसिन। तो आंसर किया जाएगा टेलीमेडिसिन आपका हो जाएगा। तो डॉक्टर्स हैं वो जो टेलीमेडिसिन जो तकनीक है इसका प्रयोग करके हजारों किलोमीटर की दूर पर बैठे मरीजों को सलाह देने का कार्य करते हैं। ऑप्शन नंबर फोर आप हो जाएगा टेलीमेडिसिन के द्वारा। अगला क्वेश्चन प्रश्न नंबर उन्नीस, निम्नलिखित में से किसने सितंबर 2022 में भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत की? भारत जोड़ो यात्रा कब शुरुआत हुई थी? सितंबर 2022 में। ये तो सबसे पहले तो आपको याद रखना है, सितंबर 2022 में भारत जोड़ो यात्रा को शुरुआत हुई थी। बताइए किसके द्वारा की गई थी, किसने इसे शुरू किया? अरविंद केजरीवाल, अमित शाह, राहुल गांधी या फिर अक-, अकबरुद्दीन ओवैसी। तो ये आंसर हो जाएगा इसका राहुल गांधी के द्वारा। जो राहुल गांधी ने जो भारत जोड़ो यात्रा शुरू की थी, यानी कि भारत के प्रत्येक राज्य के अंदर ही गए थे, उस योजना का नाम था भारत जोड़ो यात्रा। ऑप्शन नंबर तीसरा आपका सही आंसर हो जाएगा, याद रखना। सभी को इसका तो पता होगा, नहीं पता है तो अब याद रख लेना। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस, और आज की क्लास का हमारा अंतिम क्वेश्चन है। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बार फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपकी रोजाना क्लास ही आती है बीस क्वेश्चनों के साथ में कि आपको अपना पता चल सके कि आप बीस क्वेश्चन में इसी प्रकार का क्वेश्चन पेपर आपको आ जाए तो आप कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं कितने नहीं, जिससे आपको अंदाजा लगे कि हम कितनी और तैयारी करनी चाहिए जिससे हमें और मार्क्स यानी कि नंबर आपके मिल सकें। बताइए तत्कालीन कृषि मंत्री आपको बताना हरित क्रांति के तहत भारत में नई कृषि प्रौद्योगिकी लाने वाले एक प्रमुख व्यक्ति थे। देखिए एक आपकी जो हरित क्रांति से संबंधित क्वेश्चन है ना, अब तक जो शिफ्ट करे हैं उनमें सभी में क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो आंसर क्या जाएगा, तो याद रखना सही आंसर होगा सी सुब्रमण्यम, याद रखना ऑप्शन नंबर तीसरा आपका सही होगा क्वेश्चन का आंसर, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर तीसरा आपका सही होगा। तो ये थे आज के क्वेश्चन, आपने कितने क्वेश्चन सही किए आप कमेंट में आंसर जरूर करें। बीस क्वेश्चनों में से कितने सही कर पाए जिससे हमें स्कोर कार्ड पता चल सके आप कितना सही कर पा रहे हैं। और वीडियो को लाइक करें और वीडियो को अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप सभी तक पहुंचा दीजिए जो आपकी SSC GD एग्जाम की तैयारी करें, आपके साथ जुड़े हैं जितने भी साथी आपके मित्र या फिर आपके छोटे बड़े भाई, सभी तक ये वीडियो पहुंच जानी चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं इस क्लास में, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।